हे हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग? The political master में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में क्लास 11th के political science के भाग टू, जिसका नाम है राजनीतिक सिद्धांत का Chapter 4 सामाजिक न्याय के मोस्ट Important Question answer करने वाले हैं। सो प्लीज़ इस वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, कंप्लीट वीडियो देखने दोस्तों। इस वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपको इस चैप्टर से और भी कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। इस चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं सभी क्वेश्चन को हमने इसमें शामिल किया है। पिछली बार जितनी परीक्षा में क्वेश्चन पूछे गए हैं इस चैप्टर में सभी को यहाँ पर समाहित किया गया। सो प्लीज़ एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, चैप्टर का नाम है सामाजिक न्याय यानी Social Justice. तो सबसे पहले पूछा जा सकता है आपसे एक नंबर में न्याय का क्या अर्थ है या न्याय का शाब्दिक अर्थ से आप क्या समझ, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके पेपर में। तो न्याय को अंग्रेजी भाषा में जस्टिस कहा जाता है। जस्टिस लैटिन भाषा के शब्द जस से बना है। जी हाँ, किससे बना है? लैटिन भाषा के शब्द जस से बना है, जिसका अर्थ होता है बंधन या बांधना। तो यहाँ से एक नंबर या दो नंबर से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सिंपल तरह से पूछा जा सकता है कि न्याय से आप क्या समझते हैं और न्याय जो है वो किस भाषा का शब्द है और इसका शाब्दिक अर्थ क्या है। इस तरह से यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि न्याय के तत्व हैं। तो न्याय के पांच प्रकार के तत्व तो है। ए पहला है सत्य, दूसरा है मूल्यों के आधारभूत क्रम की समानता, कानून के समक्ष समानता, स्वतंत्रता और प्रकृति की अनिवार्यताओं के प्रति सम्मान। क्लियर। न्याय की यूनानी विचारधारा क्या है यानी प्लेटो की विचारधारा क्या है? तो प्लेटो के अनुसार न्याय क्या है? प्लेटो के अनुसार जब शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और उत्पादन वर्ग अपने अपने कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक पालन करेगा तो समाज में न्यायपूर्ण व्यवस्था स्थापित हो जाएगी। ये किसके अनुसार है? प्लेटो के अनुसार। इसी प्रकार से अगर हम न्याय की उदारवादी विचारधारा की बात करें तो उदारवादी विचारधारा व्यक्ति को अधिक से अधिक स्वतंत्रता प्रदान करना चाहती है और व्यक्तिगत जीवन में राज्य के कम से कम हस्तक्षेप का समर्थन करती है। अगर न्याय की मार्क्सवादी विचारधारा की बात करें तो मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार राज्यविहीन एवं वर्गविहीन समाज में ही न्यायपूर्ण व्यवस्था स्थापित हो सकती है। ठीक है, जैसे कार्ल मार्क्स कहता है कि भाई समाज में वर्गविहीन और राज्यविहीन व्यवस्था होगी तभी न्याय की स्थापना की जा सकती है। यानी राज्य में किसी भी प्रकार का वर्ग नहीं होना चाहिए, किसी प्रकार की क्लास नहीं होनी चाहिए। अगर वर्ग रहेगा तो वर्ग में क्या होगा, भेदभाव उत्पन्न होगा और फिर अंतर्द्वंद उत्पन्न होगा, और अंतर्द्वंद जो है जो क्या उत्पन्न करता है, वो करता है असमानता। जहाँ असमानता होगी वहाँ पर न्याय नहीं हो सकता, मार्क्स का कहना है। ठीक है, न्याय के कौन कौन से तरीके होते हैं, पक्ष हैं? सामाजिक न्याय, कानूनी न्याय, नैतिक न्याय और राजनीतिक न्याय और आर्थिक न्याय। तो ये पांच पक्ष हैं न्याय के। और एक और न्याय हम बात करेंगे वो है लैंगिक न्याय, जो वर्तमान में बहुत ज़्यादा, ठीक है, किया जाता है। चलिए, तो सबसे पहले जहाँ से कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भाई न्याय से आप क्या समझते हैं, इसके आधारभूत तत्वों का उल्लेख करें। तो न्याय की परिभाषा आप सभी को पहले बता दी गई, और यहाँ पे प्लेटो ने न्याय के लिए क्या कहा है, जी एस मिल ने न्याय के लिए क्या कहा है, सालमन और लोस्की ने न्याय के लिए क्या कहा है, ये सारी चीज़ यहाँ पर दोस्तों दे दी गई। ठीक है, अब प्लेटो के अनुसार न्याय वह गुण है जो अन्य गुणों के मध्य क्या करता है, सामंजस्य स्थापित करता है। ठीक है, जी एस मिल के अनुसार न्याय उन नैतिक नियमों का नाम है जो मानव कल्याण की धारणाओं से संबंधित है और इसलिए जीवन के पथ प्रदर्शन के लिए किसी भी अन्य नियम से महत्वपूर्ण न्याय जो है बहुत बड़ा कर्तव्य है। सालमन और लोस्की की परिभाषा भी काफ़ी बहुत ही महत्वपूर्ण है सामाजिक न्याय और न्याय को लेकर, तो इसको भी आप देख लीजिए। बट आपको न्याय सिंपल तरीके से न्याय क्या अर्थ है उसकी परिभाषा से क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये आपको पता होना चाहिए बस। ठीक है, अब न्याय के कौन कौन से तत्व हैं, तो न्याय के पांच तत्व हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। सत्य, मूल्यों के आधारभूत क्रम की समानता, कानून के समक्ष समानता, स्वतंत्रता और प्रकृति की अनिवार्यताओं के प्रति सम्मान। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय से आप क्या समझते हैं और भारत ने अपने नागरिकों को सामाजिक न्याय दिलवाने के लिए क्या कदम उठाए हैं। तो सामाजिक न्याय के लिए अगर भारतीय संविधान की बात करें तो भारतीय संविधान में अनुच्छेद चौदह से लेकर अठारह तक समानता की बात की गई है, तो वो सारी चीज़ यहाँ पर एक्सप्लेन की गई दोस्तों, वो सब चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात करें, तत्वों की बात करें, तो उसमें उसमें भी सामाजिक न्याय का उल्लेख किया गया है, तो ये सारी चीज़ आपको कर लेनी है। तो यहाँ से छः नंबर का क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा दोस्तों। इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसका पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है, वहाँ से भी जाकर इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, न्याय के उदारवादियों और मार्क्सवादी दृष्टिकोण में अंतर कीजिए। तो न्याय के उदारवादी और मार्क्सवादी दृष्टिकोण क्या क्या है? ठीक है, जो उदारवादी न्याय के मैंने आपको पहले बता दिया क्या कहते हैं, वो राज्य के हस्तक्षेप की, राज्य जो है उनका कहना है कि राज्य को नागरिकों के मामले में ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। अगर राज्य ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा तो नागरिकों को न्याय प्रदान नहीं हो पाएगा। ठीक है, जबकि मार्क्सवादी कहना है, मार्क्सवादी कहना है कि कि एक ऐसा समाज हो जो वर्ग विहीन हो, ठीक है, जिसमें किसी प्रकार कोई वर्ग ना हो और सभी को सभी को क्या है संसाधनों का समान पूर्ण बंटवारा किया जाए, और यहाँ पर व्यक्तिगत संपत्ति का निषेध किया गया है मार्क्सवादी विचारधारा में। तो ये चीज़ें आपको कर लेनी दोस्तों, ठीक है ना। इसके अलावा न्याय की धारणा स्वतंत्रता व समानता में मेल स्थापित करती है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। दो नंबर में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसको आपको कर लेना है। अगला है समानता तथा न्याय में आपसी संबंध बताइए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो न्याय की उदारवादी और मार्क्सवादी अवधारणा का वर्णन करें। तो यहाँ देख सकते हैं कि न्याय की उदारवादी अवधारणा क्या है। न्याय की उदारवादी अवधारणा से अभिप्राय यह है कि राज्य को समाज में व्याप्त राजनीतिक, आर्थिक व सामाजिक असंतुलन को समाप्त करना चाहिए।
यह अवधारणा राज्य द्वारा नागरिकों को रोजगार देने, वृद्धावस्था में सुरक्षा व पेंशन, बीमारी के विरुद्ध बीमा और महिलाओं के प्रसूति लाभ की सुविधाएं दी जाने की धारणा का समर्थन करती है। मार्क्सवादी अवधारणा, यह अवधारणा मनुष्यों को अभाव से मुक्ति पर बल देती है। इससे अभिप्राय यह है कि समाज में सामाजिक दायित्व व्यक्तियों की क्षमताओं के आधार पर सौंपे जाएं और उनकी ज़रूरतों के आधार पर उन्हें लाभ दिए जाएं। यह अवधारणा व्यक्तिगत संपत्ति का विरोध करती है, ठीक है ना। इस तरह सारी चीज़ें यहाँ पर कर लेनी है। इसके अलावा संरक्षणकारी विभेद क्या है, देखो संरक्षणकारी विभेद से क्वेश्चन नहीं पूछा गया अभी तक, तो इस बार इससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसको आपको कर लेना है दोस्त, ठीक है ना। इसके बाद लैंगिक न्याय से आप क्या समझते हैं? लैंगिक न्याय, लैंगिक न्याय से अभिप्राय कि महिलाओं और पुरुषों के बीच लिंग के आधार पर कोई भेदभाव ना किया जाए और महिलाओं को पुरुषों के समान अपने व्यक्तित्व के विकास के लिए समान अवसर दिए जाएं। यदि महिलाओं के साथ लिंग के आधार पर कोई भेदभाव किया जाता है तो इसे महिलाओं के साथ अन्याय होगा। तो लैंगिक भेदभाव से लैंगिक न्याय क्या यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक नंबर और दो नंबर भी आपको कंफर्म कर लेना है दोस्तों, ठीक है ना। इसके अलावा अरस्तु के वितरणात्मक न्याय का वर्णन करो, तो अरस्तु के वितरणात्मक न्याय से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इस चैप्टर का क्वेश्चन, तो इसको आपको करना ही करना है दोस्तों, अरस्तु का वितरणात्मक न्याय। इसके अलावा जॉन रोल्स के वितरणात्मक न्याय के सिद्धांत का वर्णन करें, तो अरस्तु और जॉन रोल्स के वितरणात्मक न्याय के जो दोनों क्वेश्चन, इसमें से एक क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपको कर लेना है, अरस्तु का वितरणात्मक न्याय और जॉन रोल्स के वितरणात्मक न्याय, ठीक है। अगला है कानूनी व नैतिक न्याय में क्या संबंध है और कानूनी और नैतिक न्याय में अंतर स्पष्ट कीजिए, तो ये चीज़ें भी आपको कर लेनी है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं वन वर्ड क्वेश्चन, एक नंबर जो क्वेश्चन आ सकते हैं, न्याय शब्द की उत्पत्ति किस भाषा और, और शब्द से हुई है? तो न्याय जस्टिस शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के जस्टिस शब्द से हुई है। न्याय का अर्थ क्या है? तो न्याय को अंग्रेजी में जस्टिस कहते हैं, इसका अर्थ होता है बंधन या बांधना। न्याय की एक परिभाषा लिखे तो प्लेटो के अनुसार न्याय वह गुण है जो अन्य गुणों के मध्य क्या करता है, सामंजस्य स्थापित करता है। न्याय की सालमंड की परिभाषा लिखे तो न्याय का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति को उसका भाग प्रदान करना, यानी प्रत्येक व्यक्ति उसका प्राप्त प्राप्त हो जाए, वही न्याय है सालमंड के अनुसार, ठीक है। न्याय के विभिन्न पक्ष कौन कौन से हैं? राजनीतिक न्याय की प्राप्ति के लिए किन्हीं दो साधनों का नाम लिखें तो लोक लोकतांत्रिक प्रणाली और राजनीतिक अधिकार। सामाजिक न्याय से क्या तात्पर्य है? आर्थिक न्याय का अर्थ बताओ और कानूनी न्याय किसे कहते हैं। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर ग्यारह भी काफ़ी, तो ये एक नंबर दो नंबर जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसको हमने आसानी इसमें शामिल कर दिया है। ये सारी चीज़ आपको कर लेने दोस्तों, और इसका पीडीएफ जो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल है वहाँ से भी आप जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्ज आपको नहीं देना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक नंबर से दो नंबर जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं यहाँ पर हमने शामिल कर दिया है, जिससे आपको आसानी होगी इस चैप्टर के सभी Important Question करने में। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।